न्यूनतम समर्थन मूल्य सहित किसानों की कई अन्य मांगों को लेकर देश भर के किसान आज एक बार फिर से सड़कों पर दिखाई देंगे। किसानों ने केंद्र सरकार के खिलाफ फिर से मोर्चा खोलने का फैसला किया है और इसी के क्रम में आज किसान राजभवन मार्च करने जा रहे हैं। न केवल राजस्थान बल्कि देश भर में आज राजभवन मार्च का आयोजन किया जा रहा है और संबंधित राज्य के राज्यपालों के माध्यम से देश के प्रधानमंत्री को ज्ञापन सौंपा जाएगा। केंद्रीय श्रमिक संगठनों ने भी किसानों के इस आंदोलन को समर्थन दिया है और इस राजभवन मार्च को अपना समर्थन देने का ऐलान किया है। Samyukt Kisan Morcha ने आने वाले समय में आंदोलन को और ज्यादा तेज करने की कार्य योजना तय की है, जिसमें गांव स्तर पर शुरू होकर पूरे देश भर में बड़े पैमाने पर विरोध प्रदर्शन किया जाएगा। राजभवन मार्च के बाद 1 दिसंबर से लेकर 11 दिसंबर तक सभी राजनीतिक दलों के लोकसभा और राज्यसभा सांसदों और सभी राज्य विधानसभाओं के नेताओं और विधायकों के दफ्तरों तक मार्च निकाला जाएगा। उन सभी जनप्रतिनिधियों को कॉल टू एक्शन पत्र प्रस्तुत किया जाएगा, जिसमें मांग की जाएगी कि वे किसानों की मांगों के मुद्दे को संसद में या विधानसभाओं में उठाएं और इन मुद्दों पर बहस और समाधान निकालने की कोशिश करें और अपनी जिम्मेदारी का निर्वहन करें।